नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 27 मार्च 2023 के बारे में। 27 मार्च 2023 का दिन आप सभी को कहां फायदा और कहां पर नुकसान देगा, कौन सी वैदिक रेमेडीज आज आपकी मदद करते हुए नजर आएंगी, कौन सा रहेगा एंजल नंबर और अफर्मेशन आज आपके लिए, क्या है वास्तु का उपाय और क्या है गोल्डन विश टाइम, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले देख लेते हैं कि आखिर दिन कैसा है, दिन का ऑरा कैसा है। देखिए, सोमवार का दिन रहेगा और सोमवार का दिन सप्ताह की शुरुआत का दिन है, मतलब कि वर्कलोड तो काफी ज्यादा रहने वाला है आज और मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी, इस चीज की कहीं ना कहीं कैलकुलेशन दिखाई देती है। इसका मतलब यह है कि आज का दिन काफी ज्यादा हेक्टिक जाता हुआ नजर आएगा। बहुत ज्यादा मेहनत और बहुत ज्यादा तनाव की स्थिति यहां पर देखने को मिलेगी। आज के दिन में जो गोल्डन रूल आपके लिए है कि क्या करना है, तो इस चीज को दिमाग में बिठा लीजिएगा कि आज दिमाग का सही इस्तेमाल करना है और अपने आप को धैर्य के साथ आगे बढ़ाना है। मतलब कि पेशेंस आपके पास होना चाहिए और सोच समझकर समझदारी के साथ काम करने की प्रवृत्ति आपकी होनी चाहिए। आज बिना सोचे बिना समझे काम करना, जल्दबाजी में काम करना और किसी के बहकावे में आकर के काम करना आपको बड़ा नुकसान दे देगा। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज के दिन में लीगल मैटर से जितना बच सकते हैं बचने की कोशिश करिएगा तो आप सभी के लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन में अपने सीनियर्स के साथ कोई भी बातचीत करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वो आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छी रहेगी। आज के दिन में अपने काम को और अच्छे से बैलेंस करने का प्रयास करिए, साथ ही साथ अपने घर के लड़ाई झगड़ों को भी खत्म करने की कोशिश जरूर करें। आज का दिन दोनों ही एंगल पे बहुत ज्यादा अच्छा है। चीजों को म्यूचुअल लेवल पे ला करके एक नए तरीके से रीडिजाइन करने का दिन आज कहीं ना कहीं दिखाई देता है। इसी के साथ साथ आज के दिन में आप सभी अगर प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ काम करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीद करके अपने आप को उसके लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो वो भी समय आपके लिए काफी ज्यादा शानदार है। आज इसके लिए भी आप अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। आज का दिन किसी विशेष कार्य से अगर आपको बाहर जाना है तो आप सभी थोड़ा सा डार्क कलर प्रीफर करिएगा। बहुत ज़्यादा लाइट कलर आज के दिन ना पहने, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आप dark purple colour, dark red colour, maroon colour, brown colour, black colour और डार्क ब्लू कलर पहन सकते हैं। ये सारे ही कलर काफ़ी ज़्यादा शानदार रहेंगे। मोस्ट फेवरेबल कलर की अगर मैं बात करूं तो पर्पल और मैरून अगर आप पहन लें या फिर ब्राउन से कनेक्टेड थोड़ा सा कुछ पहन लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो आपको फ़ायदा देता हुआ नजर आएगा।
आज के दिन में वैदिक रेमेडीज में आपको क्या-क्या करना है प्लीज नोट कर लीजिएगा। सबसे पहली चीज, सुबह सुबह उठते ही अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स फील कराइए। उठने के तुरंत बाद 3 बार गहरी सांस लीजिएगा, उसके बाद ही अपने दिन को शुरू करिएगा। तसल्ली, मतलब कि एक पेशेंस, कामनेस आपके पास होनी चाहिए जब आप दिन को शुरू करें। तो इसीलिए उठते ही ऐसा नहीं अरे ये करना है वो करना है, लेट हो रहा हूँ, यहाँ जाना है, ये काम करना है, ये सारी चीज़ें मत करिएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, नहीं तो 100% है, 100% दिन खराब हो जाएगा। शाम को फिर जब ये वीडियो देखेंगे और पछताएंगे कि अरे यार सुबह देख लिया होता तो अच्छा रहता, ऐसी परिस्थिति आपकी बन सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो आज के इस दिन में आप सभी को केसर का टीका अपने माथे पर जरूर लगाना है। ये अगर आप लगाते हैं तो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज अगर पॉसिबल हो पाए और अगर आप शिवलिंग की आराधना, शिव जी की पूजा कर पाए, आराधना कर पाए, शिवलिंग पर जल चढ़ा पाए, तो आप सभी कोशिश करिएगा भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर के शिवलिंग पर जल चढ़ाइए और एक मस्टर्ड ऑयल, सरसों के तेल का दिया वहां पर जरूर प्रज्वलित करें और प्रार्थना करें कि आपका आने वाला समय अच्छा जाए और आपका ये दिन बहुत शानदार निकल जाए। बिकॉज आज भगवान भोलेनाथ की अगर इच्छा हुई और उनका अगर आशीर्वाद प्राप्त हुआ तो ये दिन बड़े आराम से निकल जाएगा। नहीं तो टेंशन, तनाव, परेशानियां, हेक्टिक शेड्यूल, काफी ज्यादा चीजें रहेंगी जो दिन को प्रभावित करते हुए नजर आएगी। But don't worry, angel number है, अफर्मेशंस हैं जो कि आपके दिन को और भी ज्यादा अच्छा बनाने की कोशिश करते हुए नजर आएंगे। तो नोट कर लीजिएगा आज का एंजल नंबर क्या है। आज का जो एंजल नंबर है जो कि आपके दिन को और ज्यादा बेहतर और ज्यादा स्मूथ करने की कोशिश करेगा, ये रहेगा आपका 3591। बहुत ज्यादा अच्छा नंबर है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर एक एक मोमेंट में आपको कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस, कामनेस, पॉजिटिवनेस और एक रिलैक्सेशन देता हुआ नजर आएगा। तो आप जब भी इस नंबर को रिकॉल करें या फिर इस नंबर को 3 से 4 बार एक साथ रिकॉल करिएगा तो ये आपको एक अलग सी वाइब्रेशंस देता हुआ और एक अलग सी पॉजिटिविटी देता हुआ नजर आएगा। सेम चीज आज आपका अफर्मेशन भी आपके लिए बहुत मददगार होने वाला है, इसीलिए नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का अफर्मेशन क्या है? I speak and I work with confidence and calm assurance, ये आपको बोलना है। I speak and I work with confidence and calm assurance, मतलब कि मैं जो भी बोलूंगा या जो भी करूंगा वो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ और पूरे पेशेंस के साथ उसको आगे करता हुआ नजर आऊंगा, ये आपको बोलना है। एंड डेफिनेटली आप ऐसा कर पाएंगे क्योंकि ये कैपेबिलिटी आपके अंदर है। ये एंजल नंबर, अफर्मेशन एंड ये रेमेडीज आपकी मदद करते हुए नजर आएंगे इस लेवल पे अपने आप को प्रिपेयर करने के लिए। आज का गोल्डन विश टाइम की अगर हम बात करें, ये वो समय है जहां पर दिन की सारी परेशानियां खत्म हो सकती हैं और कुछ पलों के लिए आप अपने आप के साथ और ज़्यादा अच्छा समय बिता सकते हैं। दोपहर का समय रहेगा बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के एक बजे तक का समय रहेगा, जहां पर आप सभी को और ज़्यादा बैलेंस रखना है, अपने आप को शांत रह करके आगे बढ़ने की कोशिश ज़रूर करनी है। बहुत अच्छे रिजल्ट्स यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे।
अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के गोल्डन विश टाइम के बाद अफ में, सॉरी, वास्तु के उपाय की, कि कौन सा वास्तु का उपाय है आज जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा शानदार बना सकते हैं। इससे पहले नवरात्रि का मेडिटेशन अगर आप करना चाहते हैं और मेरे साथ 3 दिन की हीलिंग और नवदुर्गा मेडिटेशन के साथ अपने परेशानियों को दूर करना चाहते हैं तो जल्दी से WhatsApp पर मैसेज कर दीजिएगा कि आप ज्वाइन करना चाहते हैं। लिमिटेड सीट्स है मेरे पास, इसीलिए आ, ऐसा ना हो कि बाद में आपका नंबर ना आ पाए और आपको फिर नेक्स्ट नवरात्रि तक वेट करना पड़ जाए, तो इसके लिए मुझे WhatsApp पे मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा। तो हम बात कर रहे थे यहाँ पर वास्तु के उपाय की। आज के दिन में कौन सा वास्तु का उपाय आपको करना है जिससे कि परेशानियां आपकी दूर हो जाए और आपके घर में भी एक बैलेंसिंग एनवायरनमेंट बना रहे। देखिए, आज का जो दिन है ये थोड़ा सा सिस्टमेटिक चलने का दिन है, डिसिप्लिन के साथ चलने का दिन है और अपने आप को और भी ज्यादा बैलेंस करने का दिन है। घर में सिस्टमेटिक चीजें क्या-क्या नहीं होती या क्या-क्या चीजें अस्त व्यस्त होती हैं, उससे सबसे पहले मैनेज करने की कोशिश करें। उसमें से दो बड़ी चीजें पूरी तरह से ध्यान रखिए। पहली चीज, घर में आपका फ्रिज आज बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। फ्रिज में खाना बिल्कुल बैलेंस्ड होना चाहिए, फ्रिज में गंदगी नहीं होनी चाहिए और फ्रिज आपका अस्त व्यस्त ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। प्लस एक और चीज यहां पर बताता हूं, आज के दिन में इसको भी करेक्ट कर दीजिएगा, ये बहुत अच्छा रहेगा। आपके फ्रिज में मूवमेंट नहीं होना चाहिए। काफी बार ऐसा होता है कि फ्रिज को हल्का सा हाथ लगाओ तो वो हल्का सा टिल्ट करता है, वो हल्का सा हिलता है। फ्रिज हमेशा स्टेबल होना चाहिए। फ्रिज का बेस, फ्रिज के चारों बेस जो है वो पूरी तरह से स्टेबल होने चाहिए, हिलना डुलना नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपका फ्रिज हिलता हिलता है तो फिर ऊपर नीचे होता है, तो फिर नीचे कुछ लगा के उसको बैलेंस करें तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये आपका पहला है उपाय जो आपको करना है। दूसरी चीज़, आपको घर में किसी भी तरह की गंदगी या घर में किसी भी तरह का कूड़ा करकट इकट्ठा नहीं होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज जितना हो सके चीज़ों को सिस्टमेटिक जमा करके और अरेंज करके रखिएगा, ताकि आपको अच्छा महसूस भी होगा और आपको अच्छे वाइब्रेशंस भी उनसे देखने को मिल जाएंगे। छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं, कर लीजिएगा, फायदा आप ही को मिलेगा और आपका दिन और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।